हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की video में हम आपको पांच ऐसी महत्वपूर्ण बातें बताने वाले हैं जिन्हें आपको internship के दौरान ध्यान में रखना चाहिए। प्रशिक्षुता या internship शब्द आमतौर पर नया व्यवसाय या नई नौकरी आरंभ करने वाले उन महाविद्यालय छात्रों, विश्वविद्यालय के छात्रों या युवकों के लिए प्रयोग किया जाता है जो इस क्षेत्र में नए उतरे होते हैं और प्रशिक्षण के साथ ही व्यवसाय आरंभ करते हैं। इन्हें हिंदी में प्रशिक्षु भी कहा जाता है। आज के दौर में internship किसी भी छात्र के करियर पर बहुत ज्यादा असर डालती है। इस दौरान छात्र को कई जरूरी बातें सीखने को मिलती हैं। कई छात्र कॉलेज की पढ़ाई के साथ ही अपनी internship शुरू कर देते हैं ताकि उन्हें अपने करियर में अनुभव भी मिल सके। अगर आप भी internship कर रहे हैं तो आज की video में हम आपको कुछ ऐसी बातें बताएंगे जिसे जानने से आपका भविष्य बेहतर होगा और शायद आपको उसी कंपनी में नौकरी भी मिल जाए। नंबर वन, ऑफिस जाने से पहले वेशभूषा का रखें ध्यान। आप यह तो जानते ही होंगे कि हमारे कपड़े भी हमारे व्यक्तित्व के बारे में बहुत कुछ बताते हैं, इसलिए आप जहां पर internship करें वहां आपको हमेशा साधारण और फॉर्मल ड्रेस में जाना चाहिए। इससे आपका एक ऑफिस लुक निखर कर आता है। इसके अलावा अगर आप लड़की हैं तो कुर्ती जींस भी पहनकर ऑफिस जा सकती हैं। आपको अपने ऑफिस में पार्टी वियर जैसे कपड़े बिल्कुल नहीं पहनने चाहिए। नंबर टू, समय पर पहुंचे ऑफिस। internship के दौरान आपको ऑफिस में आने और जाने के निर्धारित समय का ख्याल रख के जाना चाहिए। आपको कभी भी ऑफिस से जाने की जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। आप जिस भी ऑफिस में internship करने जा रहे हैं वहाँ के वर्क कल्चर के विपरीत कोई काम ना करें। आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपकी वजह से कोई दूसरा असहज महसूस ना करे। कोशिश करें कि आप वहाँ के माहौल में ढल जाएं और उसी के हिसाब से काम करें। नंबर थ्री, दबाव में भी बेहतर प्रदर्शन करने की करें कोशिश। आपको चाहे कैसा भी काम मिले, चाहे आपके ऊपर कितना भी काम का दबाव हो, आपको उसको सही से करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर आप उदास चेहरे मन से काम करेंगे या सुस्ती दिखाएंगे तो इससे यह संदेश जाएगा कि आप अपने काम में मन नहीं लगा रहे। कोशिश करें कि आप ज्यादा से ज्यादा चीजें अपने ऑफिस में सीख सकें। अगर आपको ज्यादा काम मिल रहा है तो आप अपने सीनियर से उस बारे में सलाह लें या आप उनसे बात करें। नंबर फोर, ऑफिस में व्यर्थ ना बैठें, दूसरों की करें मदद। अगर आपको दिया गया काम पूरा हो जाए तो आप व्यर्थ न बैठें। आपको खुद से खाली समय में अपने सीनियर या जिसके पास काम अधिक है उससे पूछें कि क्या आप उनके काम आ सकते हैं। ऐसा करने से आपको लोग अधिक पसंद करेंगे और आपको भी भिन्न भिन्न तरह से काम करने का अनुभव होगा। इस आदत से हो सकता है कि आपको उसी कंपनी में नौकरी भी मिल जाए। नंबर फाइव, फीडबैक लेना न भूलें। जब भी आप कोई काम पूरा करें तो उसका फीडबैक लेना न भूलें। टीम लीडर या फिर सीनियर से उस काम के बारे में जरूर जानें। जो बातें आपके काम के बारे में बताई जाएं उनमें से जिस पर आपको काम करने की जरूरत है उसको सुधारें और अपना शत प्रतिशत देने की कोशिश करें। इससे आपकी ऑफिस में एक अच्छी इमेज भी बनेगी और ऐसा करने से आप हमेशा बेहतर होंगे। सो गाइस, ये थे पांच ऐसे महत्वपूर्ण बिंदु जिन्हें आप internship के दौरान अपना सकते हैं। सो गाइस, अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को एक लाइक और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।